हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल The Real Report में। दोस्तों, इस चैनल पर दी जाने वाली सभी जानकारियाँ बिल्कुल संपूर्ण, सटीक और कारगर होती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इच्छा भेदी रस के बारे में। मान लो कब्ज, कॉन्स्टिपेशन, कब्जियत का तो यह रामबाण औषध है, इसका इलाज है। कब्ज का तो दुश्मन है, क्योंकि ये मैंने खुद ने ट्राई कर रखी है, तो ये मेरा अनुभव बता रहा हूँ। जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, भाई साहब अगर घोड़े खा लेना तो उनकी भी दस्त लग जाए, मतलब समझ रहे हो। तो चलिए अब जानते हैं इच्छा भेदी रस क्या है। इच्छा भेदी रस एक आयुर्वेदिक औषधि है जो गोलियों के रूप में होती है। इस औषधि का प्रयोग पेट के शुद्धिकरण के लिए किया जाता है। कब्ज होने का कारण जब मल आपका अपक रूप में पेट या आंतों में रहता है, मतलब आपकी आंतों में जो मल चिपक के रहता है, तो इसके शरीर में आम विष फैलाता है। इसका मुख्य घटक जमाल गोटा होता है, जो पेट से जुड़ी हुई और कई सारी बीमारियों को समाप्त कर देता है। यह अजीर्ण है, अफारा, पीलिया, कुष्ठ रोग, हिक्का, गुल्म रोग, कृमियों और कई बीमारियों को समाप्त करने की चिकित्सा लेने से पहले पेट साफ करने में काफ़ी उपयोगी है। इसमें जमाल गोटा होने का कारण इसका सेवन ध्यान से करना चाहिए आपको। इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिलाई गई है इच्छा भेदी रस के अंदर, तो जमाल गोटा, शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, सुहागे का फूला, सौंठ, काली मिर्च और नींबू का रस। भाई साहब, इच्छा भेदी रस के फायदे क्या-क्या है और इसे आपको कौन सी कौन सी चिकित्सा में लेना चाहिए। पेट में कृमि की समस्या होने पर आप इसे ले सकते हो, वात दोष में ले सकते हो, रक्त दोष में ले सकते हो, त्वचा दोष में ले सकते हो, श्वास रोग में ले सकते हो, खांसी में, हिक्का की परेशानी, गुल्म रोग में ले सकते हो, कुष्ठ रोग में ले सकते हो, शूल, उदर रोगों में, पेट के रोगों में, मलावरोध, जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है उसमें आप ले सकते हो, कफ को दूर करने में आप इसे ले सकते हो। इच्छा भेदी रस के फायदे, यह मुख्य रूप से पेट के शुद्धिकरण में ही काम में ली जाती है, क्योंकि इस औषधि में जमाल गोटा मिला होता है जो बहुत उष्ण प्रकृति का होता है। जब कोई पदार्थ पाचन क्रिया में प्रतिकूल खा लिया और उस, उस व्यक्ति को कब्ज हो तो इच्छा भेदी रस का सेवन लाभदायक होता है। प्रतिकूल भोजन से जब पाचक अग्नि मंद पड़ जाती है तो पाचन क्रिया धीरे धीरे होने लगती है, जिसके कारण कब्ज की समस्या का सामना करना पड़ता है। इस प्रकार से होने वाली कब्ज का कब्ज में इसका प्रयोग करना चाहिए। कफ में ज़रूरी होते हैं, परंतु जब ये कुपित हो जाए तो शरीर के अंगों में परेशानियां आने लगती है। जब कफ बढ़ जाए तो सांस काम जैसी समस्या आती है और जब वात कुपित हो जाता है तो पेट में वायु भरने या उसे हृदय का दबाव की समस्या आने लगती है। इसके माध्यम से इसको नियंत्रित किया जा सकता है, जिससे कफ और वात से जुड़ी समस्याओं को ख़त्म किया जा सकता है। तो चलिए आज मैं आपको वो भी बता देता हूँ कि इसका सेवन कब लेना है, कैसे लेना है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको इसका सेवन जब आप इसको लेने वाले हो तभी उस शाम को इवनिंग में आपको बिल्कुल हल्का खाना खाना है, जैसे दाल चावल हो गए, वो भी कम मात्रा में, ठीक है, क्योंकि दूसरे ये लेनी है। तो रात को आपको कम खाना खाना है। उस दिन लेनी हो उस उसके अगले शाम आपको दाल और चावल जैसा हल्का खाना खाना है, रोटी चपाती जैसा भारी खाना नहीं खाना है, क्योंकि दूसरे दिन दूसरे दिन आपका पेट पूरा साफ होगा। इसीलिए तो आपको दूसरे दिन जब सुबह मॉर्निंग में उठते हैं तो आपको सुबह दो गोली ठंडे पानी के साथ आपको लेनी है। आप शरबत के साथ भी ले सकते हो और नॉर्मल पानी के साथ भी आप ले सकते हो। दो गोली से ज़्यादा आपको नहीं लेनी है और 25 साल की ऊपर के उम्र वाले ही ले और 25 साल के कम उम्र वाले एक गोली ले और बच्चों को इससे दूर रखें, पहले बता रहा हूँ। और इसके सेवन के बाद जब आपका पेट साफ हो जाए तब भी आपको दही चावल जैसा हल्का खाना खाना है। उसके दूसरे दिन के बाद आप चपाती खा सकते हो, क्योंकि ये पेट आपका पूरी तरह से साफ करेगा। और किन किन लोगों को नहीं लेना है, महिला को इसका सेवन नहीं करना चाहिए और छोटे बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। और कौन सी कौन सी ब्रांड इसको बेच रही है, तो बैद्यनाथ इच्छा भेदी रस, डाबर का भी इच्छा भेदी रस आता है, दूध पापेश्वर का भी इच्छा भेदी रस आता है, बेसिक आयुर्वेदा का भी इच्छा भेदी रस आता है, दीप आयुर्वेदा का भी आता है। ये चार पाँच छः जितनी ब्रांड है आप किसी का भी ले सकते हो, लेकिन आपको क्या ध्यान रखना है मैंने आपको बता दिया। अगले दिन आपको हल्का दाल चावल जैसा हल्का खाना खाना है, वो भी कम मात्रा में। दूसरे दूसरे दिन सुबह मॉर्निंग में आपको दो गोली लेनी है, वो भी जिस दिन आप घर पे छुट्टी पे हो तभी। इसे लेके आप घर से बाहर नहीं जा सकते, क्योंकि इससे आपको बार बार टॉयलेट जाना पड़ेगा ही, पड़ सकता है ऐसा नहीं, पड़ेगा ही। और उस दिन आपको फिर शाम को और जब भी भूख लगे तभी या तो फ्रूट खाओ या दही चावल जैसा हल्का खाना आपको खाना है, ठीक है। और भी कोई कन्फ्यूजन हो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, ठीक है। ये कोई भी ले सकता है, डायबिटीज़ बीपी वाले, बीपी वाले थोड़ा ध्यान रखें, ठीक है। डायबिटीज़ ऐसा कोई भी ले सकता है, कोई इशू नहीं है, लेकिन कॉन्स्टिपेशन के लिए, पेट साफ करने के लिए कि ये दवा है, ठीक है। कोई भी कन्फ्यूजन आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।